अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और आज दोस्तों हम लोग एक 4K LED TV की Unboxing करने जा रहे हैं, जो कि आता है भाई itel की तरफ से। और Pakistani मार्केट में itel के तीन साइजेस अवेलेबल हैं 4K TV को लेके, जहां पर आपको बत्तीस इंच वाला टीवी भी देखने को मिलता है, जहां पर आपको 43 इंच का भी देखने को मिल रहा है। और ये वाला टीवी है G551, जो कि पचपन इंच को जो है रिप्रेजेंट करता है। मेड इन Pakistan है, साथ साथ 4K LED TV है। और Pakistan में अगर इसकी रिटेल की प्राइस की बात की जाए तो काफ़ी कंपेटिटिव है, क्योंकि एक नब्बे हज़ार रुपये की प्राइस में इसको लॉन्च किया गया है। I think below than one lakh itel कुछ ऐसे फीचर आपको ऑफर कर रहा है जो कि बाकी जो कंपेटिटर्स हैं वो उस तरीके से ऑफर नहीं कर पा रहे। तो आज की इस वीडियो में करते हैं इसको unbox और देखते हैं कि बॉक्स कंटेंट क्या है, और मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करता हूँ। और रिसेंटली भाई जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चल रहा है, हम एंजॉय भी इसी टीवी पर करने वाले। यही वो रीजन है कि मैंने इसको बाय किया है। लेकिन इतना नहीं दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जैसे इसको unbox नहीं करेंगे, आप लोगों के लिए एक गिव अवे भी लेके आए हैं, क्योंकि अपना एक्सपीरियंस बढ़ाने के लिए, हमने एक्सपीरियंस करने के लिए itel जैसी कंपनी को इस एलईडी के साथ साथ एक हमने होम थिएटर वूफर भी जो है वो बाय किया है, जिसका आज की इस वीडियो में हम लोग गिव अवे गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करना है, कैसे मिलेगा और कैसे आप लोग जो है वो गिव अवे के साथ जो है वो चल सकते हैं, वो इस वीडियो के एंड पर बात करेंगे। अब मैं ज्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, इतना बड़ा बॉक्स है तो अकेला तो मैं खैर unbox नहीं कर पाऊंगा, मैं टीम मेंबर को भी साथ लेता हूं। आप भी जब unbox करें तो भाई आपको दो परसेंट की जरूरत पड़ने वाली है। और साथ के साथ हम इस Unboxing को थोड़ा सा यहाँ से लिटा लेते हैं और कैमरा फ्रेम को थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं, ताकि Unboxing का एक्सपीरियंस जो है वो आपसे शेयर कर दिया जाए। ओके जी दोस्तों, बॉक्स ओपन करते ही हमें ऊपर वाली साइड पर कुछ वॉल माउंट ब्रैकेट्स या इसके जो फुटस्टेप्स होते हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं, और कुछ हमें यहाँ पर जो है वो नट टाइप की चीज़ें देखने को मिल रही हैं। इनको फ़िलहाल साइड पे रखते हैं। और यहाँ भाई इस तरह से पैकेजिंग है, हमें मेहनत ज़्यादा करनी पड़ रही है। और फाइनली इस एलईडी को हम बाहर ले आए हैं और इस तरह के आपको, अ, रैपर में लिपटी हुई एलईडी देखने को मिलती है। और ये मेरे ख्याल में अच्छी पैकिंग की गई है, ताकि अगर आपने निकालना है तो यहाँ पर हाथ डाल के आप सिर्फ रैपर को बाहर निकालें तो आप इसको निकाल सकते हैं। हम इसको फ़िलहाल यहाँ पर लिटा देते हैं।
ओके जी दोस्तों, एल सी एल ई डी को हम लोग जो है बॉक्स में से बाहर निकाल चुके हैं। बात करते हैं कुछ बॉक्स एक्सेसरीज की, तो यहाँ पर हमें दो इसके जो है वो फुट स्टैंड्स देखने को मिल रहे हैं और इसको भी हम रैपर में से निकाल चुके हैं। बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो ये आपको मेटालिक बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है और यहाँ आपको रबराइज इसके जो फुट्स हैं वो देखने को मिलते हैं, जो सिलिकॉन को जो है रिप्रेजेंट करते हैं। और इस टाइप के आपको सिलिकॉन केस जो, जो है देखने को मिलते हैं, या अगर आप इसको टेबल पे रखना चाहो। उसके अलावा अगर बात करते हैं वॉल माउंट ब्रैकेट की, तो आपको इस तरह से नट बोल्ट और रावल बोल्ट वगैरह जो है वो साथ देखने को मिल रहे हैं अगर आप इसको वॉल में लगाना चाहो। और उसके अलावा यहाँ पर एंगल्स भी जो है वो आपको देखने को मिल रही हैं जो कि आपके वॉल पर एडजस्ट होंगी। इस तरह से आपको वॉल एंगल्स देखने को मिलती हैं। और उसके अलावा जो है बाकी स्टफ कुछ एक्स्ट्रा वॉल माउंट के लिए जो है वो भी देखने को मिल रहे हैं और कुछ सेल्स वगैरह हैं। पहले हम लोग इस एलईडी को असेंबल करते हैं, लगाते हैं। और नीचे की साइड की बात करते हैं तो यहाँ पर नीचे वाली साइड पर आपको जो है वो इस एंगल को लगाने का बाकायदा जो है वो प्लास्टिक बिल्ड वाला एक जो है वो स्टेप, फुट स्टेप देखने को मिलता है। तो हम लोग इसको नट बोल्ट से लगा लेते हैं और उसके अलावा फिर बात करते हैं पूरी एलईडी की। ओके जी दोस्तों, हम लोग एलईडी को तो लगा चुके हैं, लेकिन पहले मैं बॉक्स कंटेंट की बात कर लेता हूँ। एक आपको पावर केबल देखने को मिलती है जिसकी जो लेंथ है वो कुछ अराउंड आप कह सकते हैं एक मीटर की आपको देखने को मिल रही है। बाकी आप यहाँ पर एक्सटेंशन लगा सकते हैं, वायर अच्छी क्वालिटी की है। और उसके अलावा यहाँ पर सेल्स मिल जाते हैं आउट ऑफ द बॉक्स ही हमें, और कुछ warranty गाइड और बाकी जो है वो हमें देखने को मिल रहा है पेपर वर्क। और itel का हमें यहाँ पर पेपर गाइड कुछ देखने को मिल रहा है और इसके अलावा कुछ मैनुअल बुक्स जो है आउट ऑफ द बॉक्स रखी गई हैं। और यहाँ पर एक हमें ऑडियो वॉडियो ए वी केबल कह सकते हैं आप इसको, आप डोंगल भी कह सकते हैं, आप इसको ऑक्स भी कह सकते हैं, जो कि हमारी जो बाकी एक्सटर्नल डिवाइसेस हम लोग कनेक्ट कर रहे होते हैं वो देखने को मिलती हैं। उसके अलावा यहाँ पर रखा गया है रिमोट को। अब रिमोट की बात की जाए तो यहाँ पर प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी के रिमोट है जहाँ पर आपको सारे वो शॉर्टकट कीज देखने को मिल रहे हैं, जिसके आगे चल के बात करेंगे। हम लोग फिलहाल इसमें सेल डालते हैं। सेल डालने के बाद हम करते हैं एलईडी को कनेक्ट और बात करते हैं अपने एक्सपीरियंस की। ओके जी दोस्तों, इस एलईडी पैनल को हम लोग असेंबल भी कर चुके हैं और साथ के साथ आप लोगों ने एक्टिवेट भी कर लिया है। बात करते हैं कि एलसीडी हमें एलईडी जो है ये हमें क्या ऑफर करती है, क्योंकि राइट नाउ आप, आपको मैं फर्स्ट इंप्रेशन ही क्लियर कर सकूंगा। सबसे पहले बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी की, तो एल्यूमिनियम हाउसिंग है, साइड पर आपको जो एल्यूमिनियम बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है। जो फ्रंट साइड का बॉटम है वहाँ पर itel की ब्रांडिंग रखी गई है और उसके नीचे ही आपको आईआर की कनेक्टिविटी मिलती है। रियर साइड जो है वो आपको पॉलीकार्बोनेट या प्लास्टिक सब मैट फिनिशिंग में कह सकते हो, जैसा कि बाकी एलईडी पैनल में मिलता है। बट रियर साइड पर आपको दोनों साइड्स पर बारह बारह वाट के दो स्पीकर्स देखने को मिलेंगे, जिसको आगे चल के चेक करते हैं। टोटल आपको चौबीस वाट की स्पीकर की सपोर्ट देखने को मिलती है। और रियर साइड की पोर्ट्स की बात करते हैं तो ऑन ऑफ स्विच आपको पावर पोर्ट मिल रही है, उसके अलावा आपको यूएसबी की दो पोर्ट्स मिलती हैं, HDMI की पोर्ट्स यहाँ पर तीन रखी गई हैं मल्टी कनेक्टिविटीज़ के लिए और उसके अलावा ऑक्स की भी आपको दो पोर्ट्स देखने को मिलती है। लाइक अगर आप इसके साथ एक्सटर्नल जो है कोई वूफर या कोई स्पीकर्स यूज़ करना चाहो वो आप ज़्यादा यूज़ कर सकोगे। यहाँ पर दो पोर्ट्स आपको देखने को मिलती है। लैन की पोर्ट भी रखी गई है डायरेक्टली, अगर आप विदाउट वाईफाई इसको लैन पर भी चलाना चाहो अपनी ईथरनेट की केबल पर तो वो भी कनेक्टिविटी आपको देखने को मिल जाती है। तो कनेक्टिविटी के हिसाब से यहाँ पर मुझे ठीक ठाक लगी। उसके अलावा बात करते हैं डिस्प्ले की, तो पचपन इंच का एलईडी पैनल है, साथ के साथ 60 Hz का refresh रेट मिलता है, क्योंकि अंडर वन लाख रुपीज़ आती है तो भाई 60 Hz से हमें गुजारा करना पड़ेगा। उसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं कुछ बेजल्स की, काफ़ी ज़्यादा मिनिमल देखने को मिलते हैं, मतलब आपको यहाँ पर बेजललेस एक्सपीरियंस होने वाला है, जहाँ पर viewing angle जो है वो 178 डिग्री की रखे गए हैं। लाइक अगर आप बिल्कुल साइड से भी देखते हो तो विजिबल है। फर्स्ट इंप्रेशन में मुझे ठीक लगा। और यहाँ पर अगर कॉन्ट्रास्ट रेशियो की बात करता हूँ तो 4000 इंटू वन का रखा गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ब्राइटर बनाता है डिस्प्ले को। पीक ब्राइटनेस की बात करते हैं तो डायरेक्ट अगर लाइट पड़ रही हो किसी रूम में, डायरेक्ट लाइट आई, या अगर डे लाइट में भी कहीं पर बैठ के कोई मैच वैच देखना है तो आपको 300 टू 350 nits का एक एलईडी पैनल का ब्राइटनेस nits देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल बनाता है। उसके अलावा यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है वो DLED TV है। नॉर्मली जो हम लोग एलईडी टीवी लेते हैं उनमें ऐसा होता है कि थोड़ा बहुत डिले हमें ज़रूर देखने को मिलता है, बट इस एलईडी पैनल में आपको कोई भी डिले देखने को मिलेगा। जैसे ऑन करोगे डायरेक्ट जो है वो एलईडी पैनल ऑन हो जाता है, जो कि मेरे हिसाब से इस एलईडी पैनल को एक अच्छा जो बनाता है। उसके अलावा यहाँ पर 8 मिली सेकंड का डिले देखने को मिलता है रिमोट और बाकायदा जो हमारा एलईडी पैनल है उसके साथ। तो यहाँ पर मुझे फर्स्ट इंप्रेशन में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं लगा। उसके अलावा यहाँ पर HDR की सपोर्ट है, HLD की सपोर्ट रखी गई है और विजुअल एक्सपीरियंस नो डाउट काफ़ी बेटर है। उसके अलावा यहाँ पर आप लोग जो है 4K तक का कंटेंट जो है वो कंज्यूम कर सकते हो, और अगर कोई गेमिंग कंसोल भी फोर, 4K तक का लगाते हो तो आपको येस 4K की रेजोल्यूशन जो है वो ईजिली देखने को मिल जाती है। उसके अलावा पाकिस्तानी असेंबल है तो ये भी एक अच्छी चीज़ निकल कर आती है। बात की जाए परफॉर्मेंस की, अब 1.5 GB और 8 GB का रैम और रोम का वेरिएंट देखने को मिलता है और मीडिया टेक का आपको A53 वाला यहाँ पर क्वाड कोर प्रोसेसर देखने को मिलता है। जीपीयू डुअल कोर रखा गया है जो कि माली का जीपीयू है। उसके अलावा यहाँ अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हैं तो android tv मिलता है आपको out of the box with Android 9 की सपोर्ट देखने को मिल जाती है। गूगल असिस्टेंट बिल्ट इन देखने को मिलता है और रिमोट के अंदर भी गूगल असिस्टेंट की आपको देखने को मिल जाती है। उसके अलावा यहाँ पर आपको बहुत सारी ऑप्शन देखने को मिल जाती है। लाइक इसके डिस्प्ले में आपको विविड कलर्स की भी ऑप्शन मिलती है, आप कलर खुद से भी सेट कर सकते हो और बाकी आपको जो मेन्यू नॉर्मली जो एलईडी टीवीज में होते हैं वो सारे आपको देखने को मिल जाते हैं itel के इस 55 इंच के एलईडी टीवी में। बात करते हैं कुछ स्पीकर क्वालिटी की, तो यहाँ पर 24 वाट के आपको दो स्पीकर मिलते हैं, मतलब 12 वाट का एक स्पीकर है और 12 वाट का एक स्पीकर है। स्पीकर क्वालिटी की बात करता हूं तो मुझे ये लगता है कि जैसा मैं बंदा हूं ना, मुझे एक एक्सटर्नल स्पीकर की जरूरत पड़ने वाली है। लेकिन अगर आप 15 बाई 15 या 16 बाई 16 के किसी रूम में बैठे हो तब आपको जो स्पीकर का आउटपुट है वो ठीक देखने को मिलता है, लाउड देखने को मिलता है। तो पहले हम स्पीकर क्वालिटी को चेक करते हैं।
और यहाँ स्पीकर की बात करते हैं तो आपको यहाँ पर फाइव बैंड इक्वलाइजर भी मिल जाता है, खुद भी सेट कर सकते हैं, बेस वगैरह भी ठीक निकल कर आती है। और उसके अलावा यहाँ पर तीन चार मोड भी आपको जो है वो स्पीकर्स के देखने को मिल रहे हैं। लाइक आप स्टैंडर्ड मोड यूज़ कर सकते हो, उसी तरीके से आप यहाँ पर मूवी मोड भी यूज़ कर सकते हो अगर कोई मूवी देख रहे हो। और अगर आप कोई म्यूजिक सुन रहे हो तब आप म्यूजिक मोड भी जो यहाँ पर देख सकते हो। कुछ और फीचर्स की बात करते हैं, जैसा कि दूसरे टीवी में होता है कि क्रोमकास्ट के ऑप्शन देखने को मिल रही है, तो वो भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। और उसके अलावा यहाँ पर बहुत सारी ऐसी ऑप्शंस रखी गई हैं। इवन जब हमने इसको एक्टिवेट किया तब हमें अपडेट भी आई हुई थी और अपडेट भी हमने कर लिया, और उसके बाद जो यूआई है वो काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव हो गया। इसके अलावा अगर रिमोट की बात करते हैं तो रिमोट बड़ा जहाँ पर सिमेट्रिकल बनाया गया है। नॉर्मली हम लोग को जो जितने भी रिमोट्स होते हैं वो इसी टाइप की बिल्ड क्वालिटी में देखने को मिलते हैं। अब रिमोट के अंदर ही आपको गूगल प्ले का डायरेक्टली बटन देखने को मिलता है, यूट्यूब का डायरेक्टली बटन देखने को मिल जाता है, नेटफ्लिक्स का है, प्राइम वीडियो का है, और बड़ा आपको रीजनेबल एक टाइप की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है। और रिमोट के ऊपर की साइड पर ही एक माइक को भी रखा गया है, और उसके अलावा यहाँ भी एक आपको जो है वो इंडिकेशनल लाइट देखने को मिल रही है। मुझे नहीं पता ये क्या चीज़ है। ऊपर वाली साइड पर आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर आईआर के कनेक्टिविटी ऑन ऑफ की, और रिमोट नो डाउट एक हैंडी साइज का बनाया गया है जो कि ईजी टू आप कैरी कर सकते हैं। और रिमोट को सेफ रखना पड़ता है क्योंकि जब जिस घर में बच्चे होते हैं ना तो भाई बच्चे रिमोट की ऐसी की तैसी फेर देते हैं। पर रिमोट में आपको बहुत सारी ऑप्शन देखने को मिल रही हैं। और उसके अलावा अगर आप गूगल असिस्टेंस की को ऑन करना चाहते हो तो आपको बैक और वॉल्यूम डाउन वाला जो बटन है वो टीवी की तरफ रिमोट करके उसको कनेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद जो ब्लूटूथ के साथ है वो ये कनेक्ट हो जाता है। और ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट रखा गया है यहाँ पर, जो आपको इस एलईडी पैनल में देखने को मिल रहा है। बात की जाए कुछ ऐसे एलईडी पैनल की प्राइस की, तो Pakistan में इसकी जो रिटेल प्राइस है वो नब्बे हज़ार रुपये रखी गई है। अब इन फीचर्स को देखते हुए I think it's a good thing कि मतलब आपको नब्बे हज़ार के अराउंड एक 4K TV अगर चाहिए तो आप itel की इस एलईडी को जरूर कंसीडर कर सकते हो। बाकी भाई लॉन्ग टाइम जो रिव्यू होगा वो देखेंगे हम लोग अपने इंस्टाग्राम वगैरह पे बता देंगे। अभी फर्स्ट इंप्रेशन में तो मुझे विजुअल एक्सपीरियंस भी बेटर है, और जो मैंने 2021 का जो वर्ल्ड कप एंजॉय करना है वो इसी एलईडी पे करना है, क्योंकि मुझे ऑफिस में भी एक एलईडी रिक्वायर्ड थी और इसी तरीके से एक शॉप पर भी रिक्वायर्ड है। फिलहाल मैं शॉप पर रखता हूँ या ऑफिस में रखता हूँ, मेरा यह भी कंफर्म नहीं है, लेकिन फर्स्ट इंप्रेशन में ओके निकल कर आती है। बात करते हैं कि गिव अवे कैसे मिलेगा इस होम थिएटर का, कैसे मिलना चाहिए। बड़े आसान से टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं यार हमारे। बस आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक कर देना है, कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको ये वाली प्रोडक्ट itel की 4K LED पे प्रोडक्ट कैसी लगी है, और साथ के साथ आप लोगों ने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, क्योंकि इसका जो रिजल्ट होगा वो इंस्टाग्राम पर हम लोग अनाउंस करेंगे, और वो अनाउंस करने वाले हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह साढ़े चार लाख सब्सक्राइबर पर, और वो भी इंशाल्लाह आप लोग जल्दी करवा दोगे। बड़ी सिंपल सी टर्म्स एंड कंडीशन है और ज़्यादा नहीं है। और अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसकी सब्सक्रिप्शन बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आप गिव।